तो दोस्तों नमस्कार, जय हिंद। sainikmantra परिवार में आप सभी का फिर एक बार स्वागत है। तो दोस्तों CISF में यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स में एक्सservicemen भाइयों के लिए वैकेंसी आई हुई है और इन वैकेंसीज के बारे में आप लोगों ने काफ़ी मुझे ईमेल किए थे कि सर इसमें काफ़ी चीज़ें क्लियर नहीं हो पा रही, तो प्लीज़ आप इसे क्लियर कर दीजिए। तो इसके रिगार्डिंग ये video मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, जिसमें हम मुख्य मुख्य बातों को कवर करेंगे। जितनी भी कन्फ्यूज़न थी सारी कन्फ्यूज़न इसमें क्लियर हो जाएगी। तो आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये letter ministry of home affairs की तरफ से दिया गया है और इसमें सबसे पहले जो नोटिफिकेशन दिया है उसके ऊपर ध्यान दे देते हैं कि एक्स आर्मी पर्सनल को CISF यानी कि सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर भर्ती किया जा रहा है और ये पर्सनल को PSU में डिप्लॉयमेंट की जाएगी। जितने भी exservicemen इसमें लिए जाएंगे वो जो भारत सरकार के PSU होते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, उनमें डिप्लॉयमेंट दी जाएगी। और ये भर्ती होने का जो रेशियो है, जब भी इसमें तेरह यूनिट्स दी हुई है CISF की, जिसमें कि ये भर्ती ली जाएगी और इसका जो रेशियो रहेगा डिप्लॉयमेंट का वो पचहत्तर परसेंट CISF और पच्चीस परसेंट उसमें कॉन्ट्रैक्चुअल एक्स आर्मी पर्सनल रहेंगे। तो आपको ये चीज़ नोट रखनी है। और इसमें एक चीज़ ध्यान रखिए कि एक्सपेरिमेंटल बेसिस पर दो हज़ार एक्स आर्मी पर्सनल को लिया जा रहा है, अलग-अलग पोस्ट में लिया जाएगा। ये जो रेशियो दिया जा रहा है डिप्लॉयमेंट का, ये ratio ministry of home affairs के द्वारा छः महीने बाद और एक साल बाद रिव्यू किया जाएगा और उस हिसाब से आगे रेशियो विस्तार भी किया जा सकता है। अब इसकी डिटेल क्या है, मुख्य मुख्य बातें ये जान लेते हैं। ये जो भर्ती है इसमें अलग-अलग पदों पर भर्ती किया जाएगा, जैसे कि एसआई है, सब इंस्पेक्टर, एएसआई है यानी कि assistant sub inspector, head constable और कांस्टेबल के पद के लिए आवेदन लिए जाएंगे। अभी ये अपॉइंटमेंट कॉन्ट्रैक्ट बेस पर एक साल के लिए है, उसके बाद ईयर टू ईयर ये दो साल के लिए रिन्यू भी किया जाएगा और ये डिपार्टमेंट की रिक्वायरमेंट और इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस के ऊपर डिपेंड करेगा। इसमें ये बात साफ शब्दों में लिखी हुई है। दोस्तों ये डिटेल जो मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ, हो सकता है ये डिटेल आपको साफ ना दिखाई दे, लेकिन इसकी पीडीएफ भी हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। आप हमारे ईमेल एड्रेस पर आप हमें मेल कीजिएगा अगर आपको इस भर्ती की पूरी नोटिफिकेशन की पीडीएफ चाहिए तो हम आपको पीडीएफ भी सेंड करा देंगे अगर आपके पास नहीं है तो। आगे देखते हैं इसमें जो टोटल वैकेंसीज है वो दो हज़ार टोटल वैकेंसीज है, जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक्स आर्मी मैन को लिया जाएगा। किस किस टाइप की वैकेंसी रहेगी, जो एक्स आर्मी मैन सूबेदार रैंक से रिटायर्ड हुआ है उसको एसआई का पद के लिए लिया जाएगा और इसकी वैकेंसी रहेगी सिक्सटी थ्री। जो नायब सूबेदार से रिटायर्ड हुए उनको एएसआई के पद पर लिया जाएगा और इसकी वैकेंसी रहेगी वन एटी सेवन। जो हवलदार से रिटायर्ड हुए उनको हेड कांस्टेबल के तौर पर लिया जाएगा और इनकी वैकेंसी रहेगी फोर ट्वेंटी फोर।
और जो सिपाही रैंक से रिटायर्ड हुए हैं उनको कांस्टेबल के तौर पर लिया जाएगा, जिसकी वैकेंसी रहेगी 1326। ऐसे कुल मिलाकर 2000 वैकेंसीज प्रोवाइड की जा रही है। सबसे बड़ी चीज़ ध्यान देने वाली ये होती है एक exservicemen के लिए, एक रिटायर्ड फौजी के लिए कि उनको लोकेशन कहाँ पर मिल रहा है, क्या उनको लोकेशन सेट हो पा रहा है या नहीं। तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें जो पोस्टिंग के लोकेशन दिए गए हैं ये कुछ इस प्रकार है। छत्तीसगढ़ में बिलासपुर में भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है, यूपी में अनपरा, ओबरा, अंचाहरा और कासिमपुर में डिप्लॉयमेंट है, गुजरात में उकाई में डिप्लॉयमेंट है और वेस्ट बंगाल में फराका और कलकत्ता में भी वैकेंसी है। कर्नाटका में रायचूर, तमिलनाडु में नाइवेली और आसाम में नाजीरा। ये सारे लोकेशन हैं जिसमें कि आप अप्लाई कर सकते हैं। आप, आपको जो भी लोकेशन चॉइस होता है उसी हिसाब से आपने अप्लाई करना होगा। आगे मैं ये भी आपको बता देता हूँ कि आपने किस तरह से अप्लाई करना होगा। ओके, तो अब सैलरी के ऊपर एक नज़र मार लेते हैं कि आपकी सैलरी कितने रहेगी इसमें। तो एसआई के पद के लिए चालीस हज़ार पर मंथ सैलरी होगी, एएसआई के पद के लिए पैंतीस हज़ार पर मंथ सैलरी होगी, हेड कांस्टेबल के लिए तीस हज़ार पर मंथ सैलरी होगी और कांस्टेबल के लिए पच्चीस हज़ार पर मंथ सैलरी होगी। और इसमें अप्लाई करने की आखिरी डेट दोस्तों याद रखिएगा 15 मार्च 2021 इसकी अप्लाई करने की आखिरी डेट है। आगे इसमें डिटेल दी गई है, ये जो आपकी सैलरी रहेगी वो पर मंथ की सैलरी रहेगी और इसके अलावा इसमें कोई एचआरए नहीं दिया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की उपलब्धता के अनुसार आपको जो भी मेडिकल फैसिलिटी होगी वो दी जाएगी और रहने के लिए बैरिक दी जाएगी। टीए डीए के अलावा कोई अलाउंस नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों अब इसमें अप्लाई कैसा कर रहा है वो सारी चीज़ें जान लेते हैं, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें काफ़ी सारी गलतियां हो जाती है। तो अटैचमेंट टू में इसमें जो डॉक्यूमेंट दिखाए गए हैं आप उसे पढ़ पा रहे होंगे। ये सारे डॉक्यूमेंट और इसमें बाकायदा एक परफार्मा भी दिया गया है एप्लीकेशन का। उस परफार्मा के मुताबिक आपने फॉर्म फिलअप करना है और कलर पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी देना है और इन सभी चीज़ों को जोड़कर बाकायदा पीडीएफ बनाकर आपने जिस भी CISF unit में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके मेल आईडी पर आपने मेल कर देना है। इसकी मेल आईडी क्या रहेगी वो आपको मैं पीडीएफ सेंड करूंगा, उस पीडीएफ में आपको मेल आईडी भी दी गई है। तो दोस्तों इस तरह से आपने सिंपली अप्लाई करना है। इसके अलावा आपको इसमें अप्लाई करने के लिए आपका क्या-क्या क्राइटेरिया रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इन सारी चीज़ों की डिटेल इस पीडीएफ में दी गई है। इस video में हमने सारी मुख्य बातें कवर कर ली है जिन बातों के बारे में आप सभी को डाउट हो रहा था। आप हमारे ईमेल आईडी पर मेल कीजिए अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हम आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा देंगे। तो इस video में बस इतना ही, बाकी हंसते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार, जय हिंद।